हलो दोस्तो, Be Wise and Wealthy चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे PNB Housing Finance की बारे में ये stock दोस्तो market का अभी काफी hot stock बना हुआ है पिछले कई दिनों से हमको इस पर circuit पर circuit पर circuit लगते हुए देखने को मिल रहे हैं आज की बात भी हम करें तो देखिए 10% के circuit पर ही आज इसने closing दी है पिछले 5 दिनों की बात करें तो देखिए शुरू में इसमें 20% के अपर circuit लग रहे थे फिर बाद में 10% के लगना चालू हो गया तो यहां पर देखिए 5 दिन में 86%, 87% के return एक महीने में देखिए दोस्तों क्या बहुकाल मचाय हुआ इसने एक महीने की बात करें तो 134% के return तो यह क्यों दोस्तों इतना तेजी से भाग रहा इसके पीछे क्या reason है पूरा आपको मैं detail में समझाने वाला हूँ एक एक चीज तो दोस्तों यहां पर पूरा आपको information मिलेगी कि यहां पर करना क्या है और आगे के run नहीं थी आपको बताऊंगा क्या strategy हमको follow करनी चाहिए इसमें यह भी बताऊंगा क्या यहां पर आगे के prospect है, growth के prospect है इस housing finance company में वो भी हम बात करेंगे और last time technical chart पर बात करेंगे क्या आपके लिए fresh buying level हो सकते हैं अगर आप इसमें invest करना चाहते हैं तो वीडियो दोस्तों काफी informative, काफी interesting होगा, पूरा देखिएगा अच्छा लगे तो like, share and channel को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए चलते है reason की तरफ, तो reason दोस्तों यहाँ पर सबको पताई है capital raise यहाँ पर जो है board ने announce कर दिया capital raising और यहाँ पर करीब 4000 करोड के capital raise यह करने वाले है through preferential issue of equity and warrants यहाँ पर यह equity and warrants के through convertible warrants है यहाँ पर 4000 करोड का capital raise करने वाले है वैसे दोस्तों street को expected था कि करीब 800 करोड का यहाँ पर capital raising होगी लेकिन दोस्तों यहाँ पर almost double capital raise हुआ है तो एक तरीके से यह आप समझ सकते हैं कि यह तो तेजी का कारण है ना दोस्तों यह circuit क्यों लग रहे हैं इसी वज़े से क्योंकि street की जो estimates होता है कभी भी उसको अगर beat करते हैं चाहे रिजल्ट की बात करें चाहे capital raise की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर बहुत ही जादा एक तरह से बहुत तेजी देखने को मिलती है शेयर में ठीक है 4000 करोड का आप देख सकते हैं यहाँ पर capital raise करने यह वाले हैं और यहाँ पर किस से raise करेंगे तो Carlyle Group से दोस्तों यहाँ पर यह 80% जो है capital raise करेंगे and remaining amount come from the other existing shareholders via with funds managed by area जो इनकी group companies है दोस्तों उनसे भी यहाँ पर यह capital raise करने वाले हैं तो Carlyle Group and जो है इनकी group companies ठीक है यह हो गया first अज Salisbury investment से भी Salisbury investment दोस्तों आदित्यपूरी की company है तो यहाँ पर यह भी investment करने वाले हैं हाला कि इनका stake थोड़ा कम रहेगा क्या Carlyle और group companies के मुकावले लेकिन इस्टेल यहाँ पर यह भी invest करने वाले हैं यह भी दोस्तों एक positive है क्योंकि आदित्यपूरी का नाम दोस्तों सबको मालूम है बहुत ही अतलब corporate जगत में आदित्यपूरी का नाम एक respect से लिया जाता है तो अगर वो किसी company में invest कर रहे हैं तो यहाँ से दोस्तों एक बहुत ज़ादा optimism आता है investors में तो यह है दूसरा reason जिसकी वज़ेश शेर में हमको इतनी बहेंकर तेजी देखने को मिल रही है और objective यहाँ पर क्या है capital raising का augment capital adequacy reduce gearing अब इसकी बारे में हम थोड़ नीचे दूसरे slides में बात करेंगे ठीक है यह हो गया capital raise structure हम देखें तो देखे प्रिफरेंशियल equity shares के थ्रू 80% capital raise होगी करीब 32 करोड और जो convertible warrants है उनके थ्रू 800 करोड तो करीब 4000 करोड almost 4000 करोड का यहाँ पर capital raising होने वाली है और जो investors है कौन-कौन है इसमें Pluto investment कार्डल गूर्प की company है 30.2% यहाँ पर इनके पास allotment होगा stake होगा Salisbury ज्वाधितियपूरी जी की company है 0.2 मतलब देखते हैं बहुत ही कम है general Atlantic Singapore 9.8 and alpha investment 3.8 तो यह है इनका structure दोस्तों यहाँ पर कौन-कौन investors हैं और कितना उनका shareholding percentage होगा अब आगे देखे way forward की हम बात करें तो आगे way forward मतलब की आगे दोस्तों यहाँ पर इस capital raising के बाद company में housing finance जो PNB housing finance company में क्या क्या हमको triggers growth के drivers देखने को मिल सकते हैं क्या आगे के इनके रणनीती होगी उसके बारे में अगर जाने तो देखें यहाँ पर improve CRAR and gearing CRAR मतलब दोस्तों यह capital adequacy ratio होता है kind of इसको आप general अगर टाउंस में बता हूं तो इसको capital to risk weighted asset ratio भी का जाता है लेकिन यह kind of इसको capital adequacy ratio भी आप कह सकते हैं तो अभी जो presently है 13.7 की दोस्तों यहाँ पर बाद में हो जाएगी यह पूरा restructuring हो जाएगी जब 28% आप समझ सकते हैं गजब की यहाँ पर capital adequacy ratio करने का इनका plan है और gearing भी यहाँ पर कम होने वाली है 6.7x की gearing है दोस्तों अभी तो यह improve होके 5x हो जाएगी gearing मतलब की proportion होता है दोस्तों यह debt and equity का जो company use करती है to support its operation तो यहाँ पर इससे पता चलता है कि कितना यहाँ पर debt ले रही है company कितना equity में equity के थूँ यहाँ पर invest कर रही है अपने operations में तो यहाँ पर अगर जितना यह reduce होता है उतरना जादा अच्छा होता है तो यहाँ पर gearing भी इनकी improve होगी तो यह अच्छी चीज है growth accelerate करने वाले है यह growth opportunities in the housing finance sector with predominantly retail focus increased focus on fast growing affordable home loan segment तो यहाँ पर आप दे सकते है accelerate growth के यह यह जो point है इन्होंने यहाँ पर दिये है improve cost of funds तो definitely यहाँ पर दोस्तों हमको credit growth भी अच्छी खासी आती हुई देखने को मिल सकती है और experts का भी म जिरावट आएगी और cost of funds में भी improvement होगा और profit कम से कम at least इनका 20% के आसपास भी हमको growth देखने को मिल सकती है यह experts का दूस्तों यहाँ पर कहना है एक report के अनुसार देखिए cost management हमने बात कर ली digitization and analytics focus, transformation project, capital buffer, corporate governance तो यह सारी चीज़े दोस्तों कुल मिलाके यह सब चीज मिलाके अगर यहाँ पर सब चीज होती हुए हमको देखने को मिली तो आपको यहाँ से definitely जोस्तों housing finance की यह company अच्छा खासा growth दिखा सकती है भविश्य में तो यह हैं दोस्तों इनका way forward जो आपको जानना ज़रूरी है क्या इनके restructuring के बाद यहाँ पर इन group companies के investment के बाद क्या यहाँ पर चीज़े आगे होती हुए हमको देखने को मिलेगी तो यह हो गया दोस्तों way forward यह हो गया आपके capitalist structure कैसा होगा and यहाँ पर कौन-कौन invest कर रहा है इस company में तो यह आपको पता हो गया आप बात करें technical chart पर यहाँ पर क्या situation आ रही है देखिए पिछले चार दिनों से आप देखेंगे तो यहाँ पर अपर circuit लग रहे हैं लेकिन अब क्या हमको इसमें invest करना चाहिए देखिए दोस्तों बात करें housing finance sector की तो यह sector काफी promising sector है housing जो mortgage है housing finance sector है इसका penetration इंडिया में अ आपको बहुत बार बता चुका हूँ penetration का बहुत कम है mortgages का यहाँ पर जो है चलन बहुत कम है तो जैसे जैसे हमारे अभी developing nation है जैसे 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 दोस्तों developed phase की तरफ बढ़ेगा यहाँ पर हमको housing finance sector भी अच्छा खासा grow करता हुआ देखेगा और expected है जोस्तों as per report यह sector हो रहा है income बढ़ रही है लोगों की ठीक है जो है economy यहां से मजबूत होगी और definitely उसे यह सारी चीज़े एक तरह से support करती है affordable housing के लिए दोस्तों government ने कितना अच्छा initiative already हाँ पर launch कर रहा आपको पता ही है जहाँ पर हर घर जो है affordable housing में मतलब की हर घर कुछ ऐसा ही है उसके तहत यहां पर government हर जन को घर provide कराईगी वह भी affordable rates पर तो यह sector दोस्तों बहुत ही अच्छा sector है लेकिन बात करें जब sector की तो दोस्तों हमेशा हम बात करते हैं जैसे कि आपको हमेशा यहां पर knowledge देने की कोशिश करता जब भी आप किसी sector में जाएं तो उस sector के leaders के साथ जाएं तो यहां पर आपको दोस्तों पता है कौन leader है यहां पर leader है दोस्तों HDFC Limited जहां दोस्तों एक शांदार company शांदार group को belong करने वाली company यहां पर HDFC housing finance की जब बात होती है तो अच्छा खासा इसका market share है और काफी field में इस industry में ठीक है यह होगी पहली बात track recording का काफी अच्छा है market share काफी अच्छा है और यहां पर बात करें fundamentals की तो fundamental दोस्तों आपको पता ही है housing HDFC के मतलब housing development finance corporation के fundamentals सबसे बहतरीन है तो यहां पर यह top की company अगर आपको housing finance sector में जाना है तो आप इसमें जरूर invest कीजिए दोस्तों यह sector बहुत जादा grow होगा और दूसरी company में अगर आपको जा नहीं है तो मेरे ख्याल से जोस्तों आवास financial यहां पर मुझे बहुत बहुत बहतरी company लगती है affordable housing company है यह specifically affordable housing के के यहां पर यह industry में काम करती है बहुत ही अच्छे fundamentals है अच्छा गासा growth दिखाई है अच्छा इसका management है तो यह दो companies मुझे पसंद है जिनका market share सबसे जादा है first HDFC फिर है दोस्तों I think Awas financial LIC housing finance India bulls and I think अब दोस्तों PNB आ चुकी है यहां पर market cap के according मुझे बात करूं चौथे नमबर पर PNB आ चुकी है PNB housing finance यहां पर यह पर यह कंपनी जो ओपर की top की है इसमें आप invest कर सकते हैं अगर आपको PNB housing finance में invest करना है तो आप दोस्तों इसमें 1000 के level के ऊपर 1000 यहां पर आप देख रहे उसके basis पर दोस्तों हमको decision लेना चाहिए कभी भी news based rallies में हमको participate नहीं करना चाहिए हो सकता है दोस्तों यहां से हमको कल से इसमें फिर से lower circuit देखने को मिल जाए तो यहां पर दोस्तों फसना नहीं है कभी भी चलती train के पीछे नहीं भागना है यह मैं आपको हमीशा सिखाता मैंने कई example दिये आपको कई बार मैंने रेल टेल में भी example दिया आपको burger king में भी example दिये रेडिंग टेन में भी example दिये और भी कितने example दोस्तों अपने वीडियो के तुर आपके साथ share करता रहता हूं कभी भी चलती train के पीछे मत भागिया तो यह भी एक दोस्तों news based train है जो quarter's के result आएंगे तब जाके आप इसमें invest कर सकते हैं मैं ऐसा नहीं बोरा दोस्तों इसके fundamentals खराब है PNB housing के भी fundamentals अच्छे हैं थोड़ा से यहां पर I think जो है issue है वो इनकी loan book के साथ है जी आ दोस्तों loan book के साथ है बाकी दोस्तों अगर देखे fundamentals तो थोड़े से इनके अच्छ कर सकते हैं देखिए जब share शान्त हो ना stock शान्त हो तब ही investment करना चाहिए देखिए यहां पर यह शान्ती के साथ चल रहा था जब किसी ने investment किया नहीं लेकिन अब जब यह भाग रहा है तो सब भाग रहे हैं इसके पीछे तो कभी भी ऐसा नहीं करना है हमेशा आपको risk reward ratio रिस्क reward ratio यहां पर दोस्तों इसका बहुत गंदा हो चुका है तो यहां पर आप समझिए कि अगर आपके पास 1000 रुपे है न तो आपके पास यहां पर 900 रुपे की risk है और 100 रुपे का सिर्फ reward है यह समझ के चलिया reward है 100 रुपे का risk है 900 रुपे का तो यह आपको हमेशा calculate करन है कभी भी investment करने से पहले चलती हूँ train को नहीं पकड़ना है यह साइकलोजी वाली बात है यह आपको सीखना पड़ेगा अगर successful होना है stock market में लंबी दूरी तक जाना है और लंबी दूरी तक जाएंगे कच्छुए की चाल चलेंगे अराम से धीरे-धीरे चलेंगे तभी दूस्तों stock market में सफल हो पाएंगे यह में अपने experience है आपको बता रहो और आपने कई दूसरे प्लैटफॉर्म से भी यह जरूर सुना होगा stock market में दूस्तों एक दिन का गेम नहीं है यह लंबे टाइम का गेम है एक दिन में कोई अमीरी नहीं बनता एक दिन में wealth generate नहीं हो दूस्तों पूरा analysis I hope यहाँ पर आपको help हुई होगी information मिली होगी अच्छा लगए video informative लगा है तो video को please like कीजिएगा share कीजिएगा चैनल को ज़रूर subscribe कर लिए दोस्तों ऐसे ही updated content के लिए मिलते है next video में till then take care bye bye